नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां उद्धव ठाकरे ने एक बार फिर से किया सेना के शौर्य का अपमान, कहा चीन को देखकर भाग खड़े होते हैं। इसके अलावा उन्होंने भारत माता की जय के नाम पर भी आपत्तिजनक टिप्पणी की। तो इस तरीके से लगातार उद्धव ठाकरे एक के बाद एक देश विरोधी बातें लगातार करते हुए नजर आ रहे हैं। उसी कड़ी में अब एक बार फिर से चाहे वो Rahul gandhi हो चाहे वो Arvind kejriwal हो, उन्हीं की भाषा बोलते हुए उद्धव ठाकरे साफ तौर पर यहाँ पर दिखाई पड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि साफ तौर पर अब उद्धव ठाकरे ने सीधे सेना पर सवाल खड़े करते हुए शर्मनाक बयान दिया है। उन्होंने कहा कि सेना के शौर्य का अपमान करते हुए कहा कि चीन को देखने के बाद भाग खड़े होते हैं। जी आपको बताते चले कि केंद्र की मोदी सरकार का विरोध करते करते महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे Congress के हाथों की ऐसी कठपुतली बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं कि उन्होंने फौज की वीरता पर, सेना के शौर्य पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। प्रदर्शनकारी किसानों का समर्थन करते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने यह कहा कि वे मुश्किल में हैं और केंद्र सरकार उनके रास्तों में कील कांटे बिछा रही है और अगर ये कील कांटे बिछाने का काम बॉर्डर पर किया गया होता तो घुसपैठ नहीं होती, लेकिन चीन को देखने के बाद ये सब भाग खड़े होते हैं। देखिए किस तरीके से शर्मनाक बयान उन्होंने साफ तौर पर दिया। उन्होंने ये भी लिखा कि अगर इस तरीके के इंतजाम चीन या बांग्लादेश की सीमा पर किए गए होते तो घुसपैठ नहीं होता। और इसके अलावा उद्धव ठाकरे ने देशभक्ति को भारत माता की जय के नारे को लेकर जमकर घेरा। उन्होंने कहा कि उनका पैतृक संगठन आजादी के आंदोलन का हिस्सा नहीं था। उद्धव ठाकरे ने कहा कि सेना, शिवसेना स्वतंत्रता संग्राम का हिस्सा नहीं थी, लेकिन आपका पैतृक संगठन आरएसएस भी नहीं था इसका हिस्सा। केवल भारत माता की जय बोलने से आप देशभक्ति साबित नहीं हो जाएंगे। तो जिस तरीके से लगातार एक के बाद एक जो उद्धव ठाकरे के बयान सामने आ रहे हैं, साफ तौर पर जाहिर करता है कि अब उद्धव ठाकरे अपनी पार्टी के सहयोगी जो Congress है, जो सोनिया गैंग है, उसकी भाषा साफ तौर पर बोलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से लगातार हमने देखा था कि कैसे किसान आंदोलन की आड़ में कैसे सिर्फ और सिर्फ जनता को बरगलाने का काम उद्धव ठाकरे ने किया था, और जिसको लेकर आपको बताते चले कि पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र Fadanvis ने भी इन पर पलटवार किया और साफ तौर पर इसे सेना का अपमान बताया है और कहा कि माइनस तीस डिग्री पर सेना के जवान देश की सुरक्षा करते हैं और ऐसे में उनके शौर्य पर सवालिया निशान खड़े करना अपराध है। Fadanvis ने यह भी कहा कि सैनिक उनको देखते ही भाग जाते हैं, यह कहकर उद्धव ने सेना की वीरता का अपमान किया है। हमारे सैनिक भागते नहीं बल्कि डटकर खड़े होते हैं और मुकाबला करते हैं। तो ये कोई पहला बयान नहीं है जब ये तिग, तिग, तीन तिगड़म सरकार ने दिया हो, क्योंकि जिस तरीके से इससे पहले Rahul gandhi सेना के शौर्य पर सवाल खड़े कर चुके थे। Rahul gandhi ने जिस तरीके से लद्दाख में, लद्दाख के देपसांग में ये बयान दिया था कि हमारी पवित्र जमीन चली गई, मोदी सरकार ने चाइना को जमीन दे दी, और जिस तरीके से एक के बाद एक कायरता वाले बयान Rahul gandhi ने दिए थे कि भविष्य में इसके दुखद परिणाम होंगे। और Rahul gandhi ने यह भी कहा था कि चीन भारत को डराने के लिए अपने पारंपरिक एवं साइबर बलों का इस्तेमाल कर रहा है, जिससे भारत सरकार चकरा गई है। तो देखिए कैसे बार-बार ये तमाम लोग जो खुद को तथाकथित देशभक्त कहते हैं, क्यों बार-बार अपनी ही सेना पर सवाल खड़े करते हैं, क्यों बार-बार अपनी सरकार के खिलाफ मोर्चा खड़ा कर देते हैं, वाकई बेहद शर्मनाक है। लेकिन इसी बीच बड़ी बात यहाँ पर यह है कि एक बार फिर से उद्धव ठाकरे ने हिंदुत्व का अपमान कर कर साफ तौर पर यह दिखा दिया है कि आप जिस तरीके से बाला साहब ठाकरे की प्रतिष्ठा को दांव पर लगाकर महाराष्ट्र में सत्ता में आए थे, कैसे आपने प्रदेश की जनता को बेवकूफ बनाया था, ये सब इन सब की बानगी कि अब आप जिस तरीके से तमाम जो पाकिस्तानी संगठन के लोग हैं, खालिस्तानी संगठन के लोग हैं, उनकी भाषा आप बोलते हुए नजर आ रहे हैं। और आपको बताते चले, ये वही उद्धव ठाकरे हैं जिन्होंने साफ तौर पर मराठी समाज का अपमान किया था। ये वही उद्धव ठाकरे जिन्होंने बाहरी लोगों को किसान आंदोलन के मामले में बोलने से इनकार करने पर अपने प्रदेश में उनकी पिक्चरों को बैन करने का उन्होंने धमकी उन्होंने दी थी। और ये वही उद्धव ठाकरे हैं जिसने कंगना रनौत के ऑफिस में बुलडोजर चला दिया था। और आपको एक बार फिर से बता दें कि ये वही उद्धव ठाकरे हैं जिन्होंने सत्ता की लालच में आकर महाराष्ट्र की जनता को धोखा देकर अपने सिद्धांतों को दांव पर लगाकर तिगड़म मिलाकर सरकार बनाई थी। तो जिस तरीके से लगातार एक के बाद एक जो शिवसेना का जो असली चेहरा सामने आ रहा है, ये साफ तौर पर यह साबित करता है कि सिर्फ और सिर्फ एक विशेष समुदाय के लिए भारी शक्तियों के साथ मिलकर ये सिर्फ और सिर्फ देश को तोड़ने का लगातार काम कर रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से लगातार देश विरोधी ताकतों का ही साथ देते नजर आ रहे हैं, लगातार देश विरोधी भाषाओं का ये लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको लेकर अब तमाम तरीके के सोशल मीडिया पर लोगों का गुस्सा भी साफ तौर पर दिखाई कर रहा है, पड़ रहा है और सभी अब उद्धव ठाकरे का विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं साफ तौर पर। और अब सोशल मीडिया पर हैशटैग उद्धव ठाकरे इस्तीफा दो ट्रोल हो रहा है, जिसको लेकर अब साफ तौर पर लोगों को, लोगों में ये गुस्सा बढ़ चुका है और लोग अब साफ तौर पर ये मांग कर रहे हैं कि उद्धव ठाकरे को प्रदेश की जनता ही नहीं बल्कि पूरे देशवासियों से माफी मांगनी चाहिए। हैशटैग इस्तीफा दो उद्धव। तो जिस तरीके से लगातार अब लोगों का गुस्सा फूट रहा है, ये साफ तौर पर साबित करता है कि अब जो महाराष्ट्र में जो बचे कुछ दिन की सरकार बची है वो कभी भी टूट सकती है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार दोहरी राजनीति करते उद्धव ठाकरे दिखाई पड़ते हैं, शिवसेना दिखाई पड़ती है, क्योंकि हमने आपको बताया था कि कैसे उद्धव ठाकरे जिस तरीके से महाराष्ट्र में Congress एनसीपी के साथ गठबंधन में बैठे हुए हैं और कैसे पश्चिम बंगाल में ममता दीदी का साथ देने की बात ये लगातार कर रहे हैं। तो देखिए कि किस तरीके से दोहरी राजनीति लगातार शिवसेना की पार्टी करती है और कैसे सिर्फ और सिर्फ जनता को बरगलाना, धोखा देने का काम शिवसेना की पार्टी यानी कि उद्धव ठाकरे सोनिया गैंग के साथ मिलकर करती हुई नजर आ रही है। और इसको लेकर आपको बताते चले कि साफ तौर पर अब सोशल मीडिया पर भी लोगों का गुस्सा भड़क रहा है। लोग तमाम तरीके के आरोप अब उद्धव ठाकरे पर लगा रहे हैं। साफ लोगों का कहना है कि उद्धव ठाकरे अब मुख्यमंत्री की कुर्सी में बैठने के लायक नहीं है, क्योंकि Congress के साथ रहकर पूरी तरीके से देश विरोधी बन चुका है। अब उद्धव ठाकरे तमाम तरीके के लोगों का गुस्सा सोशल मीडिया पर जो भड़क रहा है, अब लोगों का साफ तौर पर यह कहना है कि अगर महाराष्ट्र पुलिस ने CM उद्धव ठाकरे की करेलाई लैंड स्कैम पर एफआईआर दर्ज नहीं की तो मुंबई हाईकोर्ट जाएंगे। तो जिस तरीके से लगातार एक के बाद एक बयानों के बाद जो लोगों का गुस्सा सोशल मीडिया पर फूट रहा है, वो साफ तौर पर ही कहना लाजमी होगा कि उद्धव ठाकरे आखिर किसके इशारों पर काम कर रहे हैं और आखिर क्यों अब वो Congress आम आदमी पार्टी की तर्ज पर ही, हालांकि खुद को वो लगातार हिंदुत्व की पार्टी कहते थे, हिंदुत्व छवि को बरकरार रखने की बात लगातार वो करते थे, लेकिन अब इन तमाम विपक्षी पार्टियों की तर्ज पर क्यों इनकी भाषा बोलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, जिसको लेकर अब लोगों का ये लिखना भी है कि यकीन नहीं हो रहा कि Congress एनसीपी को खुश करने के लिए ये सत्ता लोभी उद्धव हमारे देश की सेना का भी अपमान कर सकता है। कल का शेर अब एंटोनिया माइनो का शेर बन चुका है, शर्म करो उद्धव ठाकरे। तो तरह तरह की बातें अब उद्धव ठाकरे को लेकर सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रही है। कई लोगों का ये भी लिखना है कि मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति यहाँ पर की जा रही है। केजरीवाल 300 मस्जिदों में करोड़ों रुपए की सैलरी भेजता है। ममता बनर्जी ने फुरफुरा शरीफ को दो दशमलव छह शून्य करोड़ के रुपए दिए। उद्धव ठाकरे ने हाजी अली दरगाह को 35 करोड़ रुपए दिए। और राम मंदिर निर्माण का क्या हुआ? तो जिस तरीके से हमने देखा था कि कैसे BJP गठबंधन के साथ जिस तरीके से शिवसेना की पार्टी चल रही थी, उस दौरान कैसे राम मंदिर को लेकर बड़े-बड़े कसीदे शिवसेना पढ़ती हुई दिखाई पड़ी थी, लेकिन जब सत्ता के मोह में आकर BJP का साथ छूटा तो अब कैसे वही राम मंदिर का मुद्दा वो भूल चुके हैं, कैसे हिंदुत्व की छवि को वो खराब कर चुके हैं और कैसे अपने ही सिद्धांतों को दांव पर लगाकर सिर्फ और सिर्फ सत्ता का भोग करने में लगे हुए हैं। ये पूरे प्रदेश की जनता देख रही है, पूरे देश की जनता देख रही है। लेकिन साफ तौर पर बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जिस तरीके से लगातार अब एक के बाद एक शिवसेना के नेता बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, इससे अब लोगों का गुस्सा भी साफ तौर पर सामने दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि साफ तौर पर लोग तमाम तरीके की बातें सोशल मीडिया पर ट्रोल करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। और साफ तौर पर यह लिखना है लोगों का कि हे कलयुगी धृतराष्ट्र उद्धव ठाकरे, लाखों सैनिकों की विधवाएं, माताएं, बहनें तुझसे ये पूछ रही हैं कि तूने उनके पति, बेटे, भाई की शहादत का अपमान क्यों किया, तेरा अंत निकट है, हे कौरवों के वंशज। तो लगातार तमाम तरीके के सोशल मीडिया पर जो ट्रोल अक्सर हम देखते हैं और इसी को लेकर अब उद्धव ठाकरे को लोग घेरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। जिस तरीके से उद्धव ठाकरे भारतीय सेना का अपमान करते हुए दिखाई दिए हैं, इसको लेकर अब सोशल मीडिया पर उद्धव ठाकरे इस्तीफा दो हैशटैग ट्रेंड हो रहा है और लोग साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि पालघर में उद्धव ठाकरे जी संतों की हत्या पर चुप्पी साध लेते हैं, Arvind kejriwal राम भक्तों की हत्या पर चुप्पी साध लेते हैं और अब ये सब याद रखा जाएगा, जवाब भी दिया जाएगा। तो तमाम तरीके की बातें उद्धव ठाकरे और तमाम विपक्षी पार्टी को लेकर होती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि हमने देखा था कि बाला साहब ठाकरे के सिद्धांतों की ये पार्टी थी और कैसे हिंदुत्व छवि को हमेशा आगे इस पार्टी ने रखा था और कैसे हमेशा राम मंदिर को लेकर या तमाम हिंदू आस्था धर्म को लेकर कैसे बड़े-बड़े बयान ये पार्टी करती थी। लेकिन अब जब से पाकिस्तानियों के साथ इन्होंने हाथ मिलाया है, खालिस्तानियों के साथ इन्होंने हाथ मिलाया, अब ये साफ तौर पर जिस तरीके की भाषा भी बोलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, अब ये साफ बयां कर रहा है कि सिर्फ और सिर्फ किसी के इशारे पर ये काम कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से लगातार ये शर्मनाक बयान देते हुए नजर आ रहे हैं कि आज़ादी की लड़ाई में संघ शामिल नहीं था और हमें हिंदुत्व ना सिखाया जाए। तो इससे पहले हमने देखा था कि कैसे खालिस्तानियों के संपर्क में लगातार महाराष्ट्र की जो सरकार है वो लगातार थी और जिस तरीके से delhi में हिंसा फैलाने वाला खालिस्तानी संगठन सिख फॉर जस्टिस अब देश को तोड़ने की जो नई चाल रच रहा था, 26 जनवरी को लाल किले पर तिरंगा फहराने का अपमान जो किया गया था, इसके साथ धार्मिक झंडा झंडे वाले खालिस्तानी अब राज्यों को दो देश में अलग करना चाह रहे थे और इसको लेकर महाराष्ट्र की सरकार ने ये सामने आया था कि कैसे बाहरी लोगों के साथ इनके संपर्क हैं, बाहर से लगातार फंडिंग लेकर देश को तोड़ने का यहाँ पर काम किया जा रहा है। और इसको लेकर आपको बताते चले कि ये भी सामने आया था कि खालिस्तान समर्थक प्रतिबंधित संगठन सिख फॉर जस्टिस ने ममता बनर्जी और उद्धव ठाकरे को ये सलाह दी थी कि वो महाराष्ट्र और बंगाल को भारत से अलग कर लें और इन दोनों राज्यों की भारत से आज़ादी की घोषणा कर दे। तो जिस तरीके से लगातार आप ये समझ पा रहे होंगे कि कैसे तमाम खालिस्तानी संगठनों के साथ मिलकर, तमाम बाहरी शक्तियों के साथ मिलकर कैसे किसान आंदोलन की आड़ में उद्धव ठाकरे ने, संजय राउत ने कैसे देश को तोड़ने की जो साजिश रची गई थी इस पर कैसे साथ दिया था। हालांकि जो तस्वीरें सामने आई ये साफ हो चुका है कि अब ये किसान आंदोलन नहीं बल्कि एक विशेष समुदाय का आंदोलन है जो सिर्फ और सिर्फ इन किसानों को, तथाकथित लोगों को मोहरा बनाकर अपने प्रपंच को रचने की कोशिश कर रहा था, जिसका खुलासा साफ तौर पर हो चुका है। और अब जो बड़ी बात यहाँ पर सामने आ रही है कि जिस तरीके से लगातार शिवसेना के जो चीफ कहे जाते हैं उद्धव ठाकरे भी जिस तरीके से सेना का अपमान करते दिखाई पड़ रहे हैं, साफ तौर पर यह भी कहना लाजमी होगा कि अब उद्धव ठाकरे उर्फ शिवसेना उर्फ Congress सोनिया गैंग के लोगों की भाषा बोलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, जो कि वाकई बेहद शर्मनाक है। और फिलहाल इस पर आपकी क्या राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।